HELLO GUYS मैंने पहले वीडियो में बताए था कि स्क्रिन्शॉट साउंड हम किसी भी फोन में किसे बंद करे मैंने बहँब यह बताए था यह जो हमारे ring बाला mode होता है मैं बस इसे no ring पर set कर देना होता है तो जो हमारा स्क्रिन्शॉट साउंड होता है वो नहीं play होता है So guys मेरे पास एक comment आई थी कि जो है उनके इंस nix के phone में जब यहाँ पर यह जब set कर देते हैं तब भी जो है उनके phone में screenshot sound play होता है मतलब disable ही नहीं होता है So guys यह वीडियो में खास कर उनी के लिए बना रहा हूं तो I hope वो यह वीडियो देख रहे होंगे So guys में यहाँ पे आपको एक बहुत अच्छी trick बताने वाला हूं जिस जो है आपका कोई भी phone हो इसमें जो है आपका screenshot sound play नहीं होगा बस आपको एक setting करने होगी निकल इसमें आपके लिए कुछ conditions रखी जाएंगी So guys पहले में आपको यहाँ पे दिखा देता हूं यहाँ पे आप देख लीजे यहाँ पे जब आप इसे ऊपर एसे करते हो तो यहाँ पे देख लीजे पहले में रिंग बाला mode अटा देता हूं अब यहाँ पे आप देख लीजे यहाँ पे देखें हमें एक do not disturb mode का एक option मिल जाता है यह आप guys देख रहे हो यह जो हमें एक do not disturb mode का यह जो हमें एक option मिलता है तो guys पहले तो आप इसे एक बार on करके देखिए और यहाँ पे जो है एसे एक बार फिर से आप screen shot लीजिए अगर आपके phone में यह आवाद करता है यह फिर नहीं करता है तो आपको भी कुछ भी नहीं करना है क्योंकि do not disturb mode के बहुत सारे काम होते हैं इसमें पहले पहले में आपको बता देता हूँ इसमें जो है आपको एक बार इसे hold करके आना है और यहां से जो हमारे सबसे नीचे मिलता है do not disturb पहले तो इसे आप off कर दीजिए और यहां पे देखे सबसे उपर आपकी जो calls होती है यहां से अगर आप यह जो आप अगर इसे own कर दोगे तो यहां से जो होते हैं और इसे calls भी जो है आपकी calls जो है miss हो सकती है और guys यहां पे आप देखे जिए जब सबसे नीचे में मिलता है do not disturb एक बार इसे आप own करके देखे और यहां पे देखे में third number पर एक option मिल जाता है see all exceptions यह आप देख रहे हो एक बार आपको इस पे click करना है और यहां पे देखे हैं allow calls, allow message आप message भी allow कर सकते हो जैसे अपने तरीके से निकल कर रही है जरूर क्योंकि आपके फिर miss हो सकते हैं फिर ऐसे situation में guys यहां पे आपको पहले यह पेले तो यहां पे आपको देख लेना होता है यहां पे देखे में मिलता है allow alarms जो मेरा sound होता है वो जो है play होता है अगर मैं इसे off कर देता हूँ तो हमारा sound होता है वो नहीं play होता है यह भी मैं आपको दिखाएता हूँ यहां पे देखे sound जो है नहीं play होता है अगर यह allow touch sound जो है own होगा तो यहां पे जो है play होगा गाईज यह आपको सुनाई नहीं पड़ना वो पर नहीं पड़े रहा होगा निकलिए सच में होता है यहाँ पर जो आपका खास ओप्शन मिलता है अलाओ टच साउंड आपको बस इसे ओफ रखना है और बाकी जो आपका कास ओर एसमेस यह आप सेट कर लीजे क्योंकि इसे जो है मिस हो सकती है निकल इसे आप ट्राई सिर्फ तब भी ही करिए जब आपको कहीं पर स्क्रिंशोट लेना है बिना मतलब आपके जो है साउंड प्ले ना हो तो बहाँ पर ही से डून और डिस्क्रिंशोट मोड का जो है काम कीजिए यहाँ पर देखे जब भी आपको स्क्रिंशोट लेना हो तो तब एक बार जो इसे ओन कर दीजिए और यहाँ पर आप आसानी से स्क्रिंशोट ले लीजिए और फिर जब आपका काम हो जाए तब आ इंट्रेस्टिंग वीडियो में थेंक यू फ्रेंड्स